गुड मॉर्निंग बच्चों, जैसा की कल हमने आपको लेसन 10 सदाचाल कोश्चन अंसर कराये थे, लोंग कोश्चन अंसर, आज हम आपको एक्सरसाइज कराएंगे 5, 6 and 7 एक्सरसाइज 5 इसमें क्या है? शब्द, विबगती, लिंग और वचन बताने तो फर्स्ट वर्ड है हमारा गुणा नाम, गुणा नाम में शश्टी विबगती, पुलिंग और वचन है सेकिंड है मनो योगेन, मनो योगेन में तृतिया विबगती, पुलिंग और एक वचन का प्रियोग हुआ है फोर्थ है अस्मा भी, अस्मा भी में तृतिया विबगती, पुलिंग और वचन का प्रियोग हुआ है फोर्थ विद्यार्थिने, विद्यार्थिने में प्रत्मा विबगती, पुलिंग और वचन का प्रियोग हुआ है देशे में सब्तमी विबक्ती, पुलिंग और एक वचन का प्रियोग किया गया है exercise 6 exercise में हमें क्या बताना है अनियर प्रत्ते जोडने पर एक नया वर्ड बनता है उसे बताना है पट प्लस अनियर पटनी है, भू प्लस अनियर भवनी है, कत प्लस अनियर कतनी है, क्री प्लस अनियर करनी है, श्रू प्लस अनियर श्रवनी है और 7th exercise में हमें उपसर्ग बताना है उपसर्ग जो हैं वो वाक्य के शब्द के आगे लगते हैं अनुशाशनम, अनुशाशनम में अनुपसर्ग है, परिश्रमेन परिउपसर्ग है, सत्पुर्शा सत्उपसर्ग है, आभुशनम में आउपसर्ग है बेटा आपकी 5, 6, 7 exercise complete हो चुकी है, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, मेरे वीडियो को लाइक करना है, सुन्दर सुन्दर राइटिंग में अपनी बुक complete करनी है, और ये exercise आपको learn करनी, ठीक है बेटा, ओके, थैंक्यू, have a nice day